ध्यार रखना भक्तों यह जो कारिक्रम सुन रहे हैं आप गुल्सन कैसर्थ कंपनी शॉपला की तरफ से मैं भगवान मुर्ली मनुवर घंश याम से प्रातना करूँगा कि भगवान इस स्टूडियो को दिन वा दिन उचाईयों की तरफ ले जाए यही मेरी उस मुर्ली मनुवर घंश याम से प्रातना है और दोस्तों कहना है कि शिंशार में बहुत से ऐसे पिता हुए जो बेटों की खातर इस दुनिया से बिदा हो गए लेकिन आद दिन तक ऐसा कोई बेटा नहीं प्यदा हुआ जो पेता की खातर मरा हुआ लीजेगा तीन ऐसे पिता हुए हैं जिन्होंने बेटे की खातर अपने प्राणों को तज़ दिया तो दियान देना है भगतों कौन कौन से बो पिता है केना है कि बोल लन ने कहां से लाओं जो पिता करिडी चुकाई बोल लन कहां से लाओं पिता करिडी चुकाई पिता ललन की खात पिता ललन की खात अपने जा जमाएं बोल लन ने कहां से लाओं पिता करिडी चुकाई आज कोई जब पिता खतम हो जाटा है तो बेटा तैसील में जाकर के अपना नाम चड़वा देता और पिता का नाम कठवा देता है लेकिन महराश वो दालक रिसी सुनते हैं कि मेरा शर्वण इस दुनिया में नहीं रहा है जोब सुत का मरण सुना है जल तो नहीं पिया है जोब सुना कि शर्वण संसार में नहीं रहा भगतो उशिशमन सुत का मरण सुना तो जल तो नहीं पिया है अज में बेटे के खाटर अपने प्राणों को तजरा हूँ ऐसे ही तू भी अपने बेटे के वियोग में अपने प्राणों को तजरेगा बड़ी फोसुई क्योंकि तब बेटा राम नहीं थे प्राणों को तचिते तचिते ऐसे कह दिया है है कोई है कोई इस जहां में है कोई इस जहां में मेरे लाल से मिलाए पुललल कहां से लाओं किता करिडी चुकाए इधर राम की कावतार होता है बड़ी प्रशंता होती है शीता मैया की साथ बिभा होकर के अबत में खुशियां मर नहीं है लेकिन मा के कई ने शर्शुती के आधार पर मंत्रा के कहने पर बरदान मांगा है तापस वेश्विसे सुदासी चौदे बर्स राम बनवासी और जब ये बर्शन मांगा है तो राम की पभत को प्रणाम करते हुए आंगे बड़े हैं अब भत को प्रणाम करिके प्राणों को तच दिया है शेबार राम को कहेंगे प्राणों को तच दिया है है कोई इस अबधी में राम से मिलाए पुललन कहां सिलाओ पिता करणी चुकाई पुललन कहां सिलाओ पिता करणी चुकाई वरिक पिता ललल जी खात पिता ललल जी खात अपनी जाजमाए वो लललन कहां सिलाओ पिता करणी चुकाई और ध्यार रखना भक्तो जहां न पूँचे रभी बहां पूँचे कभी बहां पूँचे अनुभवी बात इस बाकी है जित मुशल्मानी राजा हुआ और मुशल्मानी राजा बाबर हुआ है जिसका बीटा है हेमाउं बीमार पड़ जाता है शुना वुशी शमय बाबर रोने लगा और क्या बोला है जब हाल ये सुना है जब हाल ये सुना है पितान कजम खांकर जब हाल सुना कि मेरा बेटा है माउं बीमार है जब हाल ये सुना है पितान कजम खांकर और दिये ही साथ तु थेरे बोला रोके बाबर शार बाई के शाथ फिरे दिये हाए और कहने लगा है कोई इस जहां में मौत से कजम मिलाए बोललल जहां शिलाओ तिका करड़ी खुआए और पिताल ललन गी खांकर पिताल ललन गी खांकर अपने जाँ जमाए फोललल जहां शिलाओ पिताकरड़ी खुआओ पिताकरी खुआओ पिताकरी खुआओ पिताकरी खुआओ कोल ये कुलंद भखवान की झाल झाल